अपने सम्राट पिठ्थी विराज काये के हाँ पर अब ये फिल्म रिलीज नहीं हुई है लेकिन उसका एक सो यहाँ पर देखा है अपने अभिनों से प्रख्याद अभिनेता स्री अक्षे कुमार जी ने अभिनों को जिस रूप में पांद करके नकिवल अपने अभिनों के माध्यम से बलके भारत के अतीद को जोड़ करके जिस एक फिल्म को हम सब के सामने आजादी के अमरित महत्सों वर्स में प्रस्तुत किया है मैं इसके लिए इस फिल्म के जो निर्देशाख है अक्षे कुमार जी को चंदरप्रकास दिवेदी जी को अभिनेत्री सुष्यमानसी चिलर जी को और सभी कलाकारों का धिर्दै से अभिनंदन करता हूँ मुझे कई वर्सों के बाद किसी फिल्म को देखने का उसर प्राप्त हुआ है समय भी नहीं रहता है लेकिन अक्सर मेरे मंत्री मंडल की सयोगी इस प्रकार की फिल्मों को बड़ा पसंद करते थे तो वे लोग कहते थे कि कुछ ऐसा उसर हो लेकिन आप सब जानते कल आदने प्रधान मंत्री चीवियर आदने राष्ट पती जीकर उत्तर प्रदेश दोराहर एक साथ दोनों का एक जीकर कारिक्रम है मैं उसी कारिक्रम की तैयारी देखने के लिए प्राता काली के साथ पूरी तैयनवेंता के साथ हमारी इंकलाकारों के इध्यास को जोड़ने के इस कारिक्रम के साथ आप सब जुड़े रहें मैं जब कानपुर दिहात में था तो मेरे साथ महाँ पर मेरे सयोगी मंत्री सिराकेश सचान वहाँ पर थे तो जब मैं चलने के लिए हुआ तो उन्हों ने कहा कि आज आपने फिल्म देखने के लिए हमें पहली बार कहा और आप हमें ही छोड़े मैं कर चलिए अपी से मेरे साथ में मैं उनको भी साथ में लेकिए आया लेकिन मेरे अनपस्तिती में यहां केश्व मौर्य जी थे मेरे मंत्री मंडल के सभी बरिष्ट स्योगी यहां पर इस फिल्म के साथ जुड़े थे और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी फिल्म बनाई है परिवार के साथ लोग देख सकते हैं मनुरंजन भी है और इत्यास भी इसके साथ जुड़ा हुआ है और यह फिल्म बहुत कुछ हमें इस बात के लिए प्रेडित करती है कि अतीद के बगर बरतमान नहीं होता है और अतीद की कौन से ऐसी गलतियां है जिन गलतियों का परिमारजन लगातार 75 वर्सों से हम करते हुए अब आजादी के अम्रित महुत सो वर्स में आये है वित्रो 75 वर्स का एक कालखंड हम सब के लिए चिंतन का कालखंड है आत्माव डोकन का कालखंड है और आगामी 25 वर्स के अम्रित काल का जो आवहान अदिने प्रधानमंत्रीची ने किया है इन 25 वर्सों में भारत को कहां लेके जाना है इस पर अभी से कारियोजना बनाकर किसे लागू करने का एक प्रियास हम सब के अस्तर पर होना चाहिए राश्ट उत्थान का जो अविहान है इस राश्ट यग्यमें हम सब के अपनी भूमिका होगी कला अपने अपने एक प्रतिवा होती है इस स्वर्प्रदत एक विसेष्ट प्रतिवा होती है और उस कला को अभी इस संब्राट प्रतिवराज की रूप में इस फिल्म के माध्यम से इस देश के प्रख्याद अभिनेता सेक्षे कुमार जी की इस अभिनो के माध्यम से हम सब ने इस फिल्म के माध्यम से देखा है मैं यहां पर अक्षे कुमार जी का इस फिल्म के जो डारेक्टर हैं शिचंदर प्रकास दिवेदी जी आपने उनके कारे को इस से पहले चानक के से सीरियल के मात्यम से भी देखा है और है हमने तमाम ऐसे कारिक्रम जो हमें रास्टियता के साथ जोड़ता उस कारिक्रमों के मात्यम से हम लगातार इसका उन्हों करते रहे हैं आज वेश्वेम भी यहां पर उपस्तित हुए हैं और सुशी मानसी जी इस से पहले भी भारत माता के इन कलाकारों ने आदने प्रधानमंत्री जी क्यावभान पर एक आम जन्वानस से चुड़ी भी तमाम विस्यों को लेकर के फिल्मों का निर्मान किया ये फिल्में वास्तों में क्यों मनुरंजन के साधर मात्र नहीं है लोग जागरुकता के भी राश्टी प्रिणा के भी और समाज को एक नई दिसा देने के भी मात्यम बन सकते है यह अक्षय कुमार जी ने और उनकी पूरी टीम ने समय समय पे किया है मैं आज की इस आशर पर अपने उत्तरब्रदेश वास्यों की और से आपका और आपकी पूरी टीम का हिरदे से अभी नंदन करता हूँ और विश्वास करता हूं कि ये फिल्म बहुत सीक्र यहां पर हमारी पीच में आएगी उत्तरब्रदेश वास्यों देखेंगे और उत प्रदेश में इसको टैक्स फ्री करने के भी बहुत सारे अस्तन हैं। और उन अस्तनों के बारे में लोगों के मन में एक जागुरुकता भी पैदा होगी। तो सौभाई गुरूप से आज हमारा कन्योच इत्र के साथ साथ गोवर के साथ भी जुड़ रहा है सौभाई गुरूप से कन्योच को जानने और अन्य उत्तरब्रदेश के उन सभी अस्थलों के बारे में जानने का एक उसर भी प्राप्त होगा मैं सौसर पर एक बार फिर से इस पूरी फिल्म के साथ जुड़े वे अक्षे कुमार जी मानसी और उनकी पूरी टीम का मैं उत्तरब्रदेश वास्यों की ओर से उत्तरब्रदेश सरकार की ओर से हिर्दै से विनंदन करता हूं विश्वास करता हूं कि इस प्रकार की रसनात्म पिलूं के मात्यम से समाच को चाग रूप करने समाच को एक नई पिर्णा प्रदान करने का वा निरंतर प्रियास करेंगे उत्तरव्रदेश हासन उनके इस होड़े और कार्यकरम के साथ आप बारो पिसो एक बारोगा जियन आपकर भी आपकर जा जान जा एक वैला के टूए-पाट झाया हूता, भी चुरीे आपकर खबनाए ह।